दोस्तों, teamindia और इंग्लैंड के बीच खेले जाने वाले पांचवा रीशेड्यूल टेस्ट एक जुलाई से शुरू होने वाला है। पर इससे पहले कोच राहुल द्रविड़ ने virat kohli के ऊपर एक बड़ा बयान दे दिया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया से बातचीत के दौरान teamindia के हेड कोच राहुल द्रविड़ ने कहा कि वह virat kohli की सभी फॉर्मेट में विफलता से चिंतित नहीं है। तैंतीस वर्षीय यह खिलाड़ी रनों के लिए संघर्ष कर रहा है, जिससे टीम में उनकी मौजूदगी पर सवाल खड़े हो रहे हैं। द्रविड़ ने भारत के पूर्व कप्तान की अपने काम की प्रति नैतिकता की सराहना की और कहा कि कोहली की सफलता हासिल करने की इच्छा कम नहीं हुई है। राहुल ने कहा, लीसेस्टरशायर के खिलाफ भारत के अभ्यास मैच में विराट अच्छी फॉर्म में दिख रहे थे। अभ्यास मैच के दौरान कोहली ने तैंतीस और सड़सठ रन बनाए। द्रविड़ ने कहा, विराट सुपर फिट हैं और सबसे मेहनती लोगों में से एक हैं जिनसे मैं मिला हूं। वह सफलता का भूखा है और जिस तरह से वह खेल के लिए तैयारी करता है वह अविश्वसनीय है। वह अभ्यास मैच में अच्छी लय में थे। द्रविड़ ने कहा, वह सभी सही बॉक्सों पर टिक कर रहा है, वह वही कर रहा है जो उसे करने की जरूरत है। द्रविड़ ने कहा कि हम शतकों से ज्यादा इस दाएं हाथ के बल्लेबाज से मैच जिताने वाला योगदान चाहते हैं। एक खिलाड़ी के रूप में वह एक अच्छी जगह पर है। एक शतक बनाना महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि एक अच्छी तरह से खेली गई सत्तर रन की पारी भी अगर जीत के लिए आता है तो वो खुशी से करेगा। उसने दक्षिण अफ्रीका में अच्छी बल्लेबाजी की। लोग केवल सैकड़ों को ही सफलता के रूप में देखते हैं, लेकिन एक कोच के नजरिए से हम उससे योगदान चाहते हैं, चाहे वह पचास का हो या साठ का, द्रविड़ ने कहा। तो आप लोगों को क्या लगता है दोस्तों, क्या virat kohli इस इंग्लैंड दौरे पर शतक बना पाएंगे या नहीं? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसे ही और भी इंफॉर्मेटिव क्रिकेट वीडियोस ला सके। धन्यवाद।